नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है विकरुमूर आपस वागेता मारी यूटूब देने में तो दोस्तों आज की इस वीडियो में देख सकते हैं हमारे पास अवला तो इसके बारे में कुछ आख खास आपको बताने वाला हूं जो हमारी सबकी इच्छा रहती है कि यह ज्यादा से अगर जो रेंज अमें देन निकाल के क्योंकि यह चार किलो वाट में तो कंपनी इसको इको पिचार में किलोमेटर रेंज बोलती है तो यह लगबग है अगर हम सही से चला के चलाएं गे इक कमदों हो तो मैं अगर कुछ चला लेते हैं 10-15,000 km है उसके बाद बैंटरी जो अथी रेंज देने लग जाती है तो मेरे को भी पता चला का लिश्याम को तो वह आपको मैं दिखाता हूं कि इस से मैंने सिंगल चार्ज में 50 की स्पीड में नॉर्मल मोड में इसके बता देता हूं आपको वह बताने को आपको आपको तरीका क्योंकि 170 km के जो रेंज निकालना कोई ममूल टान यह वह नॉर्मल मोड में है क्षे के दिनकलने का तरीके मां आपको बता रेंज सबसे पहले में धेया रखने चया टायर प्रेसर का राखे का 35 रखा था और पिछे के टायर में रखा 40 PSI और इसमें चलाने का मारा तरिका भी माइने रखता है क्योंकि हमें अगर एकदम से करेंगे तो यह मतलब इसका जो यहां पर दिखाता है वह बहुत जादा जाता है जिससे ज्यादा जो इसमें घपता होती है तो मैं 35 आगे का क्रूस कंट्रोल पर मैंने चलाया था इसको 50 की स्पीट में करके क्रूस कंट्रोल लगा दिया था तो इससे काफी अच्छी रेंज देती है और जैसे हमें तो मैं वीडियो बना रखा था वह दिखा देता हूं आपको यह देख दोस्तो sommes को शतरा पर शेंट्री बची ही इसकी और किलोमेटर माको दिखा देता हूं कितना आज मैंने इसको चला दिए यह देख सकते हैं 137 MP4 किलोमेटर तो काफी अच्छी रेंज निकल लिए तो कि लग बग 170 किलो मेटर के करीब जाएगा क्योंकि 17% बैटरी और बची हुई है वो भी इकको मोड में चलेगी क्योंकि 15% के बाद इकको मोड में चलेगी है टेमपरेचर देख सकते हैं कि इतना बचा हुआ इसका तो काफी अच्छी रेंज दिये दोस्तों यह देख सकते हैं इ निकाल सकते हैं तो देखा दोस्तों आपने कितनी जो अच्छी रेंज है अमारी ओला ने निकाल लिए तो वीडियो ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा शेयर करना जो ओला चलाते हैं उनको ताकि वह अच्छी से अच्छी रेंज निकाल सकते हैं तो दोस्तों कैसी लगी वी यूटूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें तो मिलें सी कोई नेक्स्ट वीडियों तब तक लिए पाई